जो सत्य के रास्ते पर चलता है वह रास्ता एक ना ये कितन भगवान के द्वार तक हमें और आपको पहुंचा ही देता है सत्य का रास्ता ही इस्वर तक जाता है दूसरा कोई रास्ता नहीं है आप जूट लाख बोल दो लेकन जूट बोलने से ना आपको ही शान्ती मिलेगी ना तो आपको ये लोग बनेगा ना परलोग बनेगा सत्य बोल के हार जाना अच्छा है पर जूट बोल के जीत जाना अच्छा नहीं है जूँठ बोलके जीत जाने से अच्छा है सच बोलके हार जाईए कम से कम आप सत्य के साथ तो रहेंगे जीवन में जूँठ का साथ नहीं देना चाहिए हमें किसका साथ देना है मेरी माँ सत्य का अच्छा आप मैसे कितने लोग हैं जो सत्य बोलते हैं कभी जूट ना बोला करो कभी साल में एक बार दो साल में एक बार दस साल में एक बार जूट बोल दिया तो माफ है माफ तो नहीं है पर कम मात्रा है ठीक है एक लीटर दूध में यदि आपने दो बूंद पानी मिला दिया तो कोई फर्क नहीं पड़ता एक लीटर दूद में दो बूंद पानी मिला दिया कोई फर्क पड़ेगा पर एक लीटर दूद में एक लीटर ही पानी मिला दिया तो फर्क पड़ेगा जीवन में दो चार वार जूट बोल दिया तो कोई फरक नहीं पड़ता, छोटा सा पाप है, नश्ट हो जाएगा तुमारे पुन्य से, पर पाप ही पाप है, तो दंड जादा होगा, इसलिए जूट की मात्रा कम कर दीजिए, असत्य की, एक सजन बोले महराजी हम सच बोलेंगे तो हमारा विजनेस ही नहीं चलेगा, हम हमारी दुकान ही नहीं चलेगी, हमने कहा भाई, जब जूट बोलने से तेरी दुकान इतनी चलती है, तो सोच तू सत्य का सहारा लेगा, तो और कितनी दुकान चलेगी तेरी, यदि जूट तुझे इतना आगे ले गया, तो सोच सच तुझे कितना आगे ले जाएगा, पर बिडमना तो यह है लोगों को जूट पर तो भरोसा है पर सत्य पर भरोसा नहीं है और मैं आप से एक निवेदन करूँगा कि जीवन में सत्य ही आपको आगे ले जाएगा यदि जूट की इमारत आपने बना रखी है तो जूट की इमारत बहुत जल्दी धरासाई हो जाती है क्योंकि वह मजबूत नहीं होती है सत्य की नीव बड़ी मजबूत होती है मेरी मा सत्य के रास्ते पर चलोगे तो सदियां गुजर जाएंगी समाज तुम्हें पूजना बंद नहीं करेगा यदि जूट के रास्ते पर चलोगे रावड जूट के रास्ते पर चलता था राम जी सत्य के रास्ते पर चलते थे तो लोग मंदिर बना के पूजते हैं और जूट के रास्ते पर रावड चलता था तो गली-गली पुतले जलाए जाते हैं ये है जूट का परिणाम तुम बोलोगे जूट परिणाम क्या होगा बरतमान को ना देखो इस बरतमान में किये गए कर्म का परिणाम क्या होगा उस पर तु दरश्टी डालो जो आज है जो तुम आज अच्छा या बुरा कर रहे हो इसका भविश्य क्या है कल क्या होना है इसका उस पर दरश्टी डालना जरूरी है भविस्य को देखना भी जरूरी है हाँ कहां देखना चाहिए भविस्य को रावड ने यदि ये सोचा होता कि मेरे जैसा पंडित मेरे जैसा ग्यानी यदि मेरे जैसा ग्यानी सीता को चुराएगा तो समाज में संदेश क्या जाएगा, मैसिच क्या जाएगा रावड ने यदि इस बात पर थोड़ा सा विचार किया होता तो शायद रावड ये गलती ना करता शायद रावड के पुत लेना जलाए जाते आप कोई भी काम करने के पहले एक बार आने वाले भवश को जरूर ज्हाँक कर देखिएगा कहीं लोग आपको आने वाले भवश में गालियां तो नहीं देंगे वो सामा नाम का एक व्यक्ति था जो मारा गया लादेन उसने कितना अपराद किया कितने निर्दोस लोगों को मारा क्या हुआ आज तक लोग उसे गालियां देते हैं आज तक उसके नाम पर किसी ने आशू नहीं बहाय होंगे देखो मरना तो सबको है, मेरी माँ आपको भी मरना है, मुझे भी मरना है अब निर्णय ये करना है कि जूट बोलके मरना है कि सत्य बोलके मरना है रावड बनके मरना है कि राम बनके जाना है ये आपका निर्णय है आप देख लीजिए इसलिए गलत मारग ना पनाईएगा आपके लिए बहुत हानिका रख अच्छा तो लगता है खुजली जब होती है खुजलाने में बड़ा अच्छा लगता है बहुत अच्छा लगता है लेकन जो उसकी जलन होती है खुजलाने के बाद वो बड़ी दर्दनाक होती है ऐसे जूट भी खुजली की तरह जूट बोलने बड़ा मजाता है बड़ा मजाता है बहुत पैसे मि लगे बहुत कमालिया बहुत बड़े आदमी बन गए लेकन उसका जो रियक्षन होगा जो उसकी जलन होगी असाहनिय वेदना होगी असाहनिय दर्द होगा इसलिए जीवन में कभी भी गलत रास्ते पर ना चलना बच्चों को यही सिखाओ बच्पन से बेटा नमक रोटी खा और पाप की रोटियां खाने के बाद चूरन खाओ तो भी हजम नहीं होती पेट गुड़ गुड़ करता रहता ना तो रात को नेंद आएगी ना तो चैन मिलेगा आप आलीसान बंगला बनवा लीजिएगा जूट बोल करके पाप करके रह लीजिए उस बंगले में शांती नहीं मिलेगी रावड सौने की लंका में रहता था शांती नहीं मिली जबकी रावड जिस लंका में रहता था वह लंका किसने बनवाई थी आपको पता है वह लंका भगवान शंकर ने बनवाई थी किसके लिए बनवाई थी अपने लिए पारवती ने कहा कि पहाड में रह से रहते हैं यहां पहाड में पड़े रहते हो संकर जी ने का पारवती की इक्षा है तो एक बढ़िया सा घर बनवाते हैं ओ संकर जी ने कृपा की और सौने की लंका बनवादी संकर जी और ग्रह प्रवेश घर बनाया तो ग्रह प्रवेश के लिए पंडित जी तो शंकर जी बोल इस समय बढ़िया पंडीच जी रावड ही है रावड को बुलाया आघ जरह ने ग्रह प्रभेष्कराओं तो रावड ने ग्रह प्रभेष्कराया संकर जी ने का बताव दक्षणा में क्या चाहिए लंका रावड बोला ये लंका वड़ी अच्छी जो आपका घर है आप क्या करेंगे आप तो अवगड़दानी है आप जहां रहते जो वहीं रहिए ये हमें दे दीजिए पारवती ने बोला हे भगवान कैसा पंडिच है गरह प्रवेश में घर ही मांग लिया तो माता पारवसंकर जी बोले अब तो दे दिया हमने पारवती से कहा चलो वहीं जहां थे पारवती जी ने स्राव दे दिया मूर्ख इतना लालची है तू जा दूसरों के घर में कपजया करता है रहेगा जरूर इस लंका में पर तुझे शांती नहीं मिलेगी जिस दिन से रावड लंका में सिप्ट हुआ अपना सामान लेकर उस दिन से रावड उस लंका में सुख ही नहीं रहा आपको क्या लगता है दूसरों की संपत्ती हड़प लेने से सुख मिल जाएगा आज गल तो छोटा भाई बड़े भाई की हड़प लेता है बड़ा भाई छोटे भाई की संपत्ती हड़प लेता है आज तो भाई भी हड़प लेता है अच्छा आप लोगों को क्या लगता है दूसरों की हड़प लेंगी तो मज़ा जाएगा बड़े आदमी हो जाएंगे इज़त बड़ जाएंगे क्यों ये नहीं सोचते कि तुमको ईश्वर हर पल देख रहे हैं परमात्मा की दरश्टी से कोई नहीं बचा लाख आँख से देख रहा है तुझे देखने वाला सच की खेती कर ले चतुर नर समय गुजरता जाता मेरे मालिक की दुकान में सब लोगों का खाता सब का हिसाब किताब खाता भही वहाँ है तुमने कितना अच्छा और कितना बुरा किया है इसलिए बुरा ना करना किसी के साथ भाई के साथ भी ना करना जमाने के साथ भी दुस्मन के साथ भी बुरा ना करना इमानदारी से हमारे यहां तो दुस्मनी भी इमानदारी से निवाई जाती है छाती पे वार तो करना पीट पे प्रहार ना करना हमारे यहां दुस्मनी भी इमानदारी से निभाई जाती है नहीं हाँ या ना बोलो हाँ या ना हमारे यहां दुस्मनी भी इमानदारी से निभाई जाती है दुस्मनी में भी सत्तिता होती है हमारे यहां लोग कहते हैं दुस्मन के पीठ परवार नहीं करना हूँ च्छाती पर, सामने से, बता के के मैं आ रहा हूँ पाप तो यहां भी है यदि पीठ परवार कर दिया इसलिए मनुश्य का धर्म है परोपकार करना, सत्य बोलना इस रास्ते से कभी हिलिएगा मत सत्य के लिए ये भारत कौन सी धर्ती है जरा सुनिएगा, सत्य के लिए हम लोग बिक जाने वाले लोग है राजा हरिश्चंद्र बाजार में बिक जाते है राजा हरिश्चंद्र की पतनी तारा बाजार में बिक जाती है हरिश्चंद्र का बेटा बाजार में रोहित नाम का बिक जाता है बिक जाता है लेकन अपने सत्ति को नहीं छोड़ता ये भारत की धरती है जहां जहां अपने आपको बेंच दिया जाता है लेकन उस हाल मैं भी सत्ति को नहीं छोड़ा जाता है राजा हरिश्चंद्र ने अपनी पत्नी को बेंच दिया, अपने आप को बेंच दिया, किस के लिए? सत्थी के लिए मोरद ध्वज नाम के एक राजा थे, उन्होंने अपने बच्चे को आरे से चीर करदान दिया था सत्य कितनी बड़ी चीज है, शायद आप नहीं जानते गोश्वामी जी लिख रहे हैं, सत्य बराबर तप नहीं, जूट बराबर, पाप सबसे बड़ा पाप क्या है? जूट बोलना, और आज लोग जूट ही बोल रहे एक राजा थे, उनका नाम था मूरद ध्वज यह दूआपर यूग की अंत की बात है जब दूआपर यूग में महा भारत का युद्ध हो गया, धर्मराज युदिष्ठ राजा बन गया और राजा बनके उन्होंने प्रजा को खूब भंडारा किया भोजन प्रशादी किराया, लंगर चलाया, यग किया सब को संतुष्ट किया, दान दक्षना देकर तब अहंकार से अर्जुन ने अंगडाई लेते हुए स्री कृष्ण से कहा स्याम सुंदर, बताओ कैसे धरती में हमारे भाई से बड़ा कोई दानी है क्या हमारे भाईया धर्मराज युदिष्ठिर से बड़ा कोई दानी दूसरा है बड़ी अहंकार से ये बात अर्जुन कह रहे है, भगवान मुस्कुरा दिये भगवान ने कहा अर्जुन, तुमारे भाईय का नाम तो लिस्ट में सबसे नीचे है अरे, नीचे है तो जरह हमें लिस्ट चेक कराओ, सबसे उपर किसका नाम है भगवान ने कहा, लिस्ट चेक ना करो, हमारे भगतों का हिसाब किताब हमारे पास रहता है तुमारा भाई तो अभी बहुत छोटा है दानियों के नाम पर छोटा अच्छा तो बड़ा कौन है जिद कर ली अरजुन ने हमें बताओ कि सबसे बड़ा दानी कौन है भगवान ने अपनी लिष्ट पकड़ा दी देखा तो सबसे उपर नाम था मोरद धोज का इस दुनिया में बड़े बड़े दानी हुए है मेरी मा उन दानियों में दानवीर करण भी है दानवीर हरिश्चंद्र भी है लेकिन इन सब के दान से स्रेश्ठ दान मोरद धोज का दान है ये मोरद धोज ने आखर क्या दान कर दिया चर्चा लंबी है जब अरजुन ने देखा कि मूरध धोजि नाम का व्यक्ति हो उसका नाम अरजुन ने कहा महराज मैंने तो इसादमी का नाम भी नहीं सुना यदि दानी होता तो मेरे कानों में इसका नाम कभी ना कभी तो पड़ता भगवान बोले ये दानी जड़ा गुप्त में रहता है छिपा करके देता है इसे जान पाना संभव नहीं है अरजुन बोले मैं परिक्षा लेकर देखूंगा कि सच्ची दानी है कि आप पक्ष ले रहे हैं भगवान बोले देखो मुझे तो उस पर कोई संदेह नहीं है सच्चा दानी है तुम्हें फिर भी संदेह है चलो परिक्षा ले लो अरजुन, कृष्ण और यमराज यमराज जी को बुलाया गया अरजुन और कृष्ण ने ब्राम्हन का रूप बनाया यमराज को सेर का रूप बना दिया सेर बन गए बुढ़ा सा सेर बन गए यमराज जी अरजुन और स्रीकृष्न पंडिजी बन के गए भीक्षाम देही भिक्षाम देही, मोरद्वज के दरवाजे में जाकर भिक्षा, जब भिक्षा मांगी, मोरद्वज निकल के आए, ब्रामण देवता आए है, देखो घर में ब्रामण आए, तो बड़ा सम्मान किया करो, बड़ा आदर किया करो, ना जाने किस रूप में नारायन मिल जाए, है बताईए आपका आगमन क्यों हुआ है मैं आपकी क्या मदद करूं क्या सेवा करूं बताईए ब्रामणों ने का है राजान आज हमने सुना है तुम बहुत बड़े दानी हो अच्छा मोरध्वज का नियम था कि पहले जब तक किसी को दे नहीं देते थे तब तक वह अनभी ग्रहण जलभी ग्रहण नहीं करते थे दान देकर ही वह कुछ खाते और पीते थे आज ब्रामण आए है क्या देना चाहिए जो आप मांग लेंगे सो दे देंगे अच्छा तो फिर एक काम कीजिए ना ब्रामणों ने कहा यदी देना हो तो हाँच में जल लेकर संकल्प लो ऐसा तो नहीं कि हम मांगे और आप मुकुर जाओ इसलिए पहले संकल्प अच्छा मोरद्वज ने कहा जो मैं कह देता हूँ वह करता हूँ प्राण जाए पर बचन न जाए आपको फिर वी यकीन नहीं है तो एक काम कीजिए ये रहा संकल्प हाँच में जल लेकर के संकल्प कर दिया जो आप कहेंगे मैं दूंगा संकल्प छूट गया अब ब्रामणों ने कहा मोरद्वज आपने संकल्प दे दिया है जो मांगूंगा दोगे मोरद्वज ने कहा मेरा सीस मांग लोगे सीस दे दूंगा राज्य मांग लोगे राज्य दे दूंगा जो मांगो दे दूंगा ब्रामणों ने कहा ना तेरा सीस चाहिए ना तेरा राज्य चाहिए फिर क्या चाहिए कह दिया ब्रामणों ने महराज मेरा सेर बाहर खड़ा है महिने भर से भूखा है बूढा हो गया है दात गिर गए है कुछ खा नहीं पा रहा है उसके लिए जरा से मांस की विवस्था कर दीजिए मांस दे दीजिए मौरद धोज ने कहा वस इतनी सी बात अरे मांस चाहिए मैं अपना मांस देता हूँ आपका सेर कितना खाएगा देखो मांस राजा में आपका मांस नहीं ले सकता आपका मांस जरा कड़ा हो चुका है बूढा सरीर है आपका मैंने सुना है आपका एक छोटा सा बच्चा है अच्छा मोरद धोज का एक ही बेटा था नाम था तामरद धोज अभी केवल छे साल की आयू थी पांस से छे साल का बालक था छोटा सा था बहुत पूजा पाथ करने के बाद बहुत प्रार्थनाई करने के बाद विधाता ने ये बेटा दिया था ब्रामण कह रहे हैं कि आप अपने बेटे का मांस हमारे सेर को डालो सेर बुढ़ा हो गया है दांत तूट गए हैं तो वह कड़ा मांस नहीं खाता बच्चों का मांस जरा कौमल होता है तो बच्चे का मांस दीजिए पर सर्त एक और है क्या शर्त है बोले हमारे सेर के दांत नहीं है तो वह मांस फाड़ नहीं सकता तो आपको ही अपने बच्चे के टुकड़ी टुकड़ी करने होंगे आपको बच्चे को फाड़ कर देना होगा क्योंकि वो तो फाड़ नहीं सकता उसके तो दाज टूटें अब तो मोरद्धवज के पाउं के नीचे से जमीन खेसके परन्तू वचन दिया था मोरद्धवज के सामने सबसे बड़ा संकट यह था कि यद मैं बेटे को जवरदस्ती पकड़ कर मार डालता हूं तो बाल हत्या लगेगी किसी को भी मारना हत्या है यदी मैं बच्चे को मार देता हूं तो हत्या लगेगी और नहीं देता तो जो मैंने वचन दिया है बचन मिथ्या हो जाएगा धार्म संकट में पड़ गए मोरध्वज तब ही उनका वह नन्हा सा बालक पांच वर्स का दोड़ा दोड़ा आया पिता जी मैंने सब सुन लिया आप यही सोच रहे हैं ना कि मेरी मर्जी है या नहीं पिता जी ये लो में खड़ा हो गया अरे वह पुत्र पुत्र कैसा जो अपने पिता के धर्म को ना बचाए यदि मेरे द्वारा आपका धर्म बचता है पुत्र के द्वारा पिता का धर्म बचता है तो यही पुत्र का धर्म है कि वह पिता का धर्म बचाए इसलिए उसका जनम होता है मैं आपके धर्म की रक्षा के लिए मैं अपने प्राणों का वलिदान दे सकता हूं पिता जी आपका वचन मिध्याना हो यदि आज आपका वचन तूट गया तो आपका धर्म चला जाएगा और बेटे के रहते बापका धर्म चला गया तो बेटे का होना ब्यर्थ है अरे पिता के धर्म की रक्षा पुत्र ना करेगा तो कौन करेगा बेटा खड़ा हो गया आरे की विवस्था की गई जब रानी को पता चला मोरध्वज की पतनी को के बच्चे को वारे से चीरना है आरा जो लकडी को चीरता है आरा ताम रध्वज खड़ा है एक तरप रानी एक तरप राजा रानी के तो हाथ काप रहे हैं कौन सी मा होगी जो अपने बच्चे के शरीर में आरा चलाएगी मा थर-थर कापने लगी रौने लगी बच्चे को हिर्दें से लगा लिया चूमने लगी गालों को माथे को चूम कर हिर्दें से लगा लिया बेटा ये क्या हो रहा है तब ब्रामनों ने कहा देखो देवी समय कम है सेर भूखा है जल्दी से आरा चलाओ यदि तुम अब आशू बहाओगी तो हम यहां से चले जाएंगे और हम चले गए तो इनका दिया हुआ वचन मित्या हो जाएगा इनका सत्य आज तक टूटा नहीं इनका वचन आज तक टूटा नहीं और यदि आप आशू बहाओगी तो कहीं आपके आशूओं के कारण आज इनका वचन टूट ना जाए मोरत ध्वज का वचन ना टूट जाए रानी ने अपने आखों के आशू पहुँचे बेटे को बीच में खड़ा किया बेटे ने मा की तरफ देखा मा पुत्र की रक्षा मत करो मा धर्म की रक्षा करो यदि आज पिता का वचन टूट गया पिता जी ने जनम से लेके आज तक कभी जूट नहीं कहा यदि मेरा बलिदान नहीं दिया आपने तो पिता का पहली बार वचन टूट जाएगा और मैं आपसे कहता हूँ मा पुत्र मर जाएगा तो फिर बापिस आ सकता है पुत्र चला जाएगा तो बापिस आ सकता है पर धर्म चला गया तो बापिस नहीं आएगा इसलिए पुत्र की रक्षा नहीं आज धर्म की रक्षा कीजिए धारमो रक्षती रक्षिता खड़ा हो गया बेटा सिर्प आरा रखा गया एक तरफ रानी ने एक तरफ राजा ने पकड़ा और बस आरा चलाने ही जा रहे थे तो से नन्य से बच्चे ने आवाज लगाई मा एक पल के लिए रुक जाओ दौड कर गया रुई लेकर आया मा के कान में रुई लगा दिया पिता के कान में रुई मा ने कहा पुत्र ये रुई कान में क्यों मा जब आप आरा चलाओगी ना तो मैं चीखूँगा चिलाओँगा शायद मैं दर्द के कारण बहुत जोर से चीखूँ और मेरी चीख हिदाब के कानों में चली गई तो आप आरा चलाना बंद कर दोगी मा और आरा चलाना बंद कर दिया तो पिता का धर्म संकट में पढ़ जाएगा इसलिए कानों में रूई लगा रहा हूं कि मैं कितना भी चीखूं कितना भी चिलना हूं पर आप आरा चलाना बंद मत करियेगा कान में रूई लगा दिया खड़ा हो गया आरा चलाना स्टाट किया खून की पिछकारियां दीवारों में जाने लग गई मा के माथे पे खून आने लगा बच्चे का पिता के माथे पे खून आ गया चारों तरब रखते ही रखत बिखर गया और देखते ही देखते वह बच्चा दो भागों में फट गया सिर से आरा चलाया दो भागों में फट गया ब्रामणों ने कहा इसका दाहना अंग ले जाकर मेरे सेर को डाल दो और इसका बाया अंग ले जाकर गटर में फेक दो जब ये गटर की वात आई तो मा की आँखों में आशू आ गए ब्रामनों ने कहा आप से मना किया था कि रोना नहीं है महराज मैं इसलिए नहीं रो रही हूं कि पुत्र चला गया फिर क्यों रो रही हो महराज इसका एक भाग अपने सेर को डालने को कहा दूसरा फेकने को एक खाएगा तो दूसरा भी खिला दीजिए कम से कम बच्चे का पूरा शरीर किसी के काम तो आएगा गटर में यूँ ही पड़ा रहेगा इसका एक अंग आपके काम आगया इसका दूसरा अंग आपके काम नहीं आ सका इसलिए मेरी आँखों में आशू आ गए ब्रामणों ने कहा अच्छा ठीक है भागवान स्री कृष्ण ने कहा हमें भूख लगी है जाओ भोजन बनाओ राजा रानी ने स्नान किया और उसी हाल में भोजन बनाया अब देखिए जरा ये भारत की सच्ची घटना घटी हुई घटना है जैसे गुरू गोविंद साहव के दो बच्चों को दीवार में चुनबा दिया गया था ये केवल कहानी नहीं है ये तिहास की सच्ची घटना है उसी प्रकार ये भी सच्ची घटना ये केवल कलपना नहीं है कहानी या नहीं है ये घटी हुई घटना है स्री भगवान ने कहा भोजन कराओ दौनों ने भोजन बनाया और जब थाली सामने आई भोजन जब भगवान ने ग्रहण करना सुरू किया रोटी तोड़ी और बापिस रख दी राजन हम आपके घर भोजन नहीं करेंगे क्यों महराज आप हत्यारे हैं और हत्यारों के घर हम भोजन नहीं करते हत्यारे हमने कौन सी हत्या की अभी अभी आपने बच्चे को मारा है मेरे आखों के सामने सिर पर आरा चलाया महराज वो तो आपने कहा था हमने कहा था तो बच्चे को मार डालोगे महराज सत्ति के लिए अच्छा अपने सत्ति के लिए बच्चे की जान ले ली तुम हत्यारे हो कुछ भी कहो हम तुमारे गर भोजन नहीं करेंगे जा रहे हैं और ब्रामण जब जाने लगे मौरद धजर आने लगे पहली वार मेरे द्वार से कोई ब्रामण भूखा जा रहा है पहली वार मेरे दरवाजे से कोई ब्रामण नाराज होकर जा रहा है महराज आपके दरवाजे से जब कोई भूखा चला जाता है तो वह भूखा व्यक्ति आपका सारा पुन्य अपने साथ लेकर चला जाता है कोसिस कीजिएगा कि आपके दरवाजे से कोई भूखा ना जाए यही हम ग्रहस्थ लोगों का परमधर्म है अतिथी देवो भव मो रज्वजने भगवान की तरव देखा है विधाता यदि मैंने आज तक किसी का अपनी वानी से अपने मन से अपने कर्म से दिल ना दुखाया हो तो हे विधाता मुझे मैं ये कलंक लगा जूटा कि मैंने पुत्र की हत्या की है हे विधाता मुझे इस कलंक से बचालो मैं सब सह सकता हूँ पर अपने माथे पे कलंक नहीं सह सकता हे विधाता मेरा पुत्र मुझे लोटा दो यदी नहीं लोटाया तो जमाना सच कहेगा सची यही कहेगा कैसा पिता था उसने अपने पुत्र को मार डाला बेटा तामरद्वज बेटा एक वार तु जिंदा होकर अपने पिता के धर्म को बचा ले और ये कहकर मोरद्वज मूर्चित होकर गिर पड़े तभी अंदर से दाड़ता हुआ दाड़ता हुआ वही वालक वही तामरद्वजियों का त्यों लोट कर आगया पिता जी मैं मर कर भी आपका धर्म बचाऊंगा और आपके धर्म के लिए जिंदा होना पड़ा सो मैं जिंदा होकर भी आपके धर्म को बचाऊंगा दाड़ कर आ गया और अपने पिता के हिर्दें से लग गया पिता ने देखा तो ना वहां कोई सेर था ना कोई व्रामन थे वहां तो भगवान स्री कृष्ण खड़े थे और अरजुन आखों में आसूलिये खड़े थे अरजुन मूरद्वज के चरणों में गिर पड़े महराज चमा कर दो सची कहा था भगवान ने कि आपके जैसा दानी कोई नहीं है अरे धन का दान बड़ा नहीं है शरीर का दान बड़ा नहीं है अपना माथा भी अपना सिर्वी काट के चड़ा देना बड़ा नहीं है ले मोरद्वज की आँखों में आशू आ गए भगवान से कहा प्रभू आप हैं क्या आपको मुझे पर विश्वास नहीं था कि मैं आपके कभी सत्य को टूटने नहीं देने वाला हूं भगवान ने मुस्कुराते हुए कहा मोरद्वज यदि मैं जमाने से कहता कि तु सबसे के बता दिया कि तेरे जैसा दानी ना भूतो ना भविश्यती ना हुआ था ना कभी होगा इसलिए मोरद्वज का नाम दानियों मैं सर्वस्रेष्ठ दानियों की लिश्ट में इनका नाम अपने बच्चे को वारे से चीर कर दे दिया लेकिन धर्म को नहीं जाने दिया सत्य को नहीं जाने दिया अब यहां मैं आपको एक सारांस सुनाता हूं मोरद्वज ने किसकी रक्चा की धर्म की और धर्म की रक्चा जब उन्होंने की तो ने का मरा हुआ बेटा जिन्दा हो गया की नहीं मरे हुए बेटे को जिन्दा किस ने किया जब आप धर्म की रक्चा क करता है धर्म और रक्षति रक्षिता यदि आप धर्म की रक्षा नहीं करेंगे तो धर्म भी आपकी रक्षा नहीं करेंगा सत्य की रक्षा आप करेंगे तो सत्य भी आपकी रक्षा करेंगा इसलिए सत्य के रास्ते पर चलना है यह भारत वही भारत है यह मिट्टी वही मर गए, मिट गए, लेकन सत्य को नहीं जाने दिया। इसलिए प्रार्थना करता हूं, हजार, दो, हजार, लाख, दो, लाख, दो, लाख, दस, लाख के लिए जूट ना बोला करो। दस लाख भी तुम जूट बोलके कमा लोगे, तो दस लाख, दस दिन में खत्म हो जाएगा, लेकन जो जूट बोलके दस लाख कमाया है, वो दस जनमों में भी खत्म होने वाला नहीं, वह जूट का परिणाम मिलेगा, और वह दंड भोगना पड़ेगा। जूट ना बोला करें, असत्य ना बोला करें, सदा सत्य का सहारा लिया करें, आस्रा, आस्रित, सत्य का आस्रा लिया करें, शत्य की सरण में जो रहता है, सत्य कौन, ब्रह्म सत्यम, सत्यमीन्स इश्वर, जो सत्य की सरण में है, वही भगवान की सरण में है, जो सत्य की सरण में नहीं वह भगवान की सरण में भी नहीं सत्यमेंस इश्वर सत्यमेंस कृष्ण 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 ही सत्य तो आप सत्य बोलते हैं मतलब आप कृष्ण का आस्रे लिए